नमस्कार, इस एनडीटीवी यूट्यूब पर आपका स्वागत है। हम आपके साथ सिलक्यारा टनल के बाहर से जुड़ रहे हैं। सिलक्यारा टनल जो है वो पिछले कई दिनों से जो गलत कारणों के कारण जो सुर्खियां बटोर रहा है। लगभग 41 मजदूर जो हैं वो इस सिलक्यारा टनल पर जो हैं फंसे हुए हैं। कोशिशें बेशक से सरकार की कर रही है हर एक तरह की, लेकिन कोई नतीजा अभी तक नहीं निकल पा रहा है, जिसके चलते अब जो है क्रिटिसिज्म ये हो रहा है कि क्या सही तरीके नहीं अपनाए जा रहे इन लोगों को बाहर निकालने के लिए, क्या कुछ ज़्यादा देर हो रही है इन लोगों को बाहर निकालने के लिए, क्यों जो एक सेफ्टी ऑडिट्स हैं या जो रिस्क रिस्क असेसमेंट्स हैं उन्हें किया गया या नहीं किया गया, इस तरह के जो सवाल हैं अब इन्वायरमेंटलिस्ट भी उठा रहे हैं और साथ में विशेषज्ञ भी उठा रहे हैं। इस आधे घंटे में हम आपके साथ चर्चा करेंगे कि क्या जो यहाँ पर हो रहा है, किन टेक्निकल डिफ़िकल्टीज़ के साथ सरकार जो है वो जूझ रही है। दरअसल 12 नवंबर सुबह साढ़े पाँच बजे ये हादसा हुआ था, जब जो इकतालीस मजदूर हैं रात को जब वो अपनी ड्यूटी करने यहाँ अंदर गए थे और सुबह साढ़े पाँच बजे के आसपास लौट रहे थे, तब ये जो टनल है जो कोलैप्स कर गया। लगभग 200 मीटर अंदर ये टनल जो है वो कोलैप्स कर गया और तब से यानी 12 नवंबर से आज तक, आज तारीख हो गई है 26 नवंबर, तो यानी 26 नवंबर तक अभी वो लोग अंदर ही हैं और सवाल अब पूछे जाने लोगों द्वारा लाजमी है कि आखिर हो क्या रहा है। सरकार ये कह रही है कि सबसे पहले उसने जो है लोगों के साथ जो है लिंक इस्टेब्लिश किया था और जो हॉरिजॉन्टल ड्रिलिंग है उसके लिए जो कार्रवाई करने के लिए जो है वो शुरुआत की थी। उसके लिए हैवी हैवी मशीनरी जो है वो यहाँ पे लाई गई थी। ऑगर मशीन्स जो आप यहाँ पे लेफ्ट साइड में देख सकते हैं, ऑगर मशीन लाई गई थी। ऑगर मशीन जो है काम करती है, जब वो अंदर जाती है वो लेफ्ट राइट सिंक्रोनाइज कर कर जो है वो खोदती है, छेद करती है। लेकिन लगातार दो दिन ये जो ऑगर मशीन है, अमेरिकन ऑगर मशीन यहाँ आई थी, वो टूट गई और वो अंदर फंस गई, जिसके कारण जो Rescue Operation यहाँ पर चल रहा था वो भी रोक दिया गया। अब जो सरकार है, सरकार की तरफ से ये दलील आ रही है कि जो ऑगर मशीन के जो पार्ट्स हैं उसे निकालने की अब ज़रूरत है। लगभग सैंतालीस फीट जो है वो अंदर ड्रिल की जा चुका था ऑगर मशीन द्वारा।
उसे बाहर निकालने की ज़रूरत है। अब वो मैनुअली किया जा रहा है। मैनुअली जो है लगभग 25 से 26 मीटर जो है बताया गया था कि वो निकाल लिया गया है मैनुअली डिग करके। बाकी के 22 या 23 मीटर अंदर जो है वो अभी ऑगर मशीन के जो पार्ट्स हैं वो उन्हें निकालना जो है वो काम, उसका काम जारी है। अब जो सबसे अच्छी बात है कि जो आर्मी जो है वो मैनुअली ये ऑगर मशीन के पार्ट निकालने में मदद करेगी। जो एजेंसियां यहाँ पे इतने दिनों से काम कर रही हैं, आर्मी को देखकर एक तसल्ली ज़रूर होती है, क्योंकि men in green, olive green army जो है वो एक भरोसा दिलाती है कि हाँ, कुछ अगर सही नहीं है तो सही हो जाएगा, ऐसा वो भरोसा दिलाती है। तो ये लग रहा है कि अब, क्योंकि अब आर्मी के ज़िम्मे ये बात दे दी गई है और जो प्राइवेट प्लेयर्स हैं उनकी बात बेशक से मानी जा रही है, लेकिन प्राइवेट प्लेयर्स पीछे जो है वो काम करेंगे, लेकिन आर्मी लीड रोल जो है वो अदा करेगी। तो मैनुअली उसके ऑगर के पार्ट्स निकाले जाएंगे। आगे रह जाएगा 10 मीटर का मलबा, वो सबसे ज़्यादा ट्रिकी इशू है क्योंकि वहाँ पे मलबा धंसा हुआ है। अगर आप मैनुअली उसे खोदना शुरू करोगे तो उसको खोदते को इंच बाय इंच अगर आप खोदोगे तो आपका उसके ऊपर की सरफेस को आप कैसे सिक्योर करोगे। ये एक बड़ा चैलेंज है सरकार के सामने, जिसके चलते अब जो ये है देर हो रही है। दूसरी सरकार ने ऑप्शन बताई थी कि अब जो है वर्टिकली हम काम करेंगे, वर्टिकली यानी ऊपर से नीचे। ये बीआरओ ने सड़क बनाई है, आप देख पा रहे हैं, ये बीआरओ ने सड़क बनाई है। मशीन्स को जो है वो ऊपर ले जाया गया। आप एनडीआरएफ के लोग ऊपर भी देख पा रहे होंगे, ऊपर देखिए काम चल रहा है, ऊपर वहाँ पर एनडीआरएफ के लोग भी नजर आ रहे हैं, वहाँ पे काम जो है वो चल रहा है। वहाँ से ड्रिलिंग की अब बात जो है वो हो रही है। वर्टिकल ड्रिलिंग के अपने चैलेंजेस इसलिए भी हैं क्योंकि अगर आपको वहाँ से ड्रिल करना होगा, अगर आपको ड्रिल करना होगा तो आपको 86 मीटर डीप ड्रिल करना होगा। उसके बाद ही जो कंक्रीट है, जो मलबा है, उसके साथ आप इनकाउंटर करेंगे और आपको फिर उसको भी पुश करना है। और ऐसे में आपको ये भी ध्यान रखना है कि जो टनल है वो कहीं कहीं कोलैप्स ना कर जाए, क्योंकि इतनी बड़ी-बड़ी मशीनरीज जब चल रही हैं तो वाइब्रेशन भी होती है। तो जो सरकार है वो पहली बार कल मानी कि जो ऑपरेशन है वो अभी कुछ समय लगेगा और अब वो टेक्निकल फेज में घुस रहे हैं ऑपरेशन के। इसके चलते रिलेटिव्स को भी जो है वो भरोसा दिलाने की ज़रूरत है। अब ऑल्ट ये जो हॉरिजॉन्टल और वर्टिकल ड्रिलिंग में डिफरेंस क्या है, जो हॉरिजॉन्टल ड्रिलिंग हो रही थी, जो उसका डायमीटर था ड्रिलिंग का वो लगभग 900 mm था, लेकिन जो वर्टिकल ड्रिलिंग होगी उसका डायमीटर लगभग 1200 mm होगा, यानी जो एक जो उसकी विड्थ होगी वो ज़्यादा होगी और वो नीचे की ओर वो ड्रिल किया जाएगा।
तो ये दो ऑप्शंस हैं जो लगातार सरकार इसके ऊपर काम कर रही है। सरकार कह रही है कि उन मजदूरों के साथ साथ जो जो फोर्स यहाँ पे काम कर रही है, वर्क फोर्स जो काम कर रही है, उसकी सेफ्टी के लिए भी काम करना ज़रूरी है, उनकी सेफ्टी को भी इंश्योर करना ज़रूरी है। और इसके चलते वो अम्ब्रेला जो है, ये आप अम्ब्रेला अगर डी की तरह आप देखें, ये अम्ब्रेला बना रहे हैं ताकि जो लोग काम कर रहे हैं अंदर वो भी कहीं अंदर ना फंस जाएं। और साथ में सरकार की तरफ से ये भी तर्क आ रहा है, हम प्रेशर नहीं कर सकते इन इन लोगों को, क्योंकि रेस्क्यू के काम के ऊपर आप टाइमलाइन नहीं दे सकते हो, क्योंकि लोग बार-बार ये सवाल पूछ रहे हैं कि आखिर कब तक, कितना टाइमलाइन, कितना, कब तक लोग जो हैं वो बाहर आएंगे। इसके ऊपर जो एनडीएमए के मेंबर हैं अटा हसनैन साहब, उनका ये तर्क था कि ऑपरेशन जो है वो अभी चल रहा है, कुछ और समय लगेगा, रिलेटिव्स को ढांढस बधाने की ज़रूरत है। और उन्होंने साथ में एक जो बड़ी बात कही, उन्होंने कहा कि जो ऑपरेशन है वो टेक्निकली कॉम्प्लेक्स हो गया है। और वो साथ में उन्होंने कहा कि जब हम एक माउंटेन के साथ डील कर रहे होते हैं तो माउंटेन के साथ डीलिंग करना जो है अनप्रिडिक्टेबल होता है। ये एक जंग की तरह होता है, एक युद्ध की तरह होता है। और आप युद्ध या जंग में ये नहीं पूछते हैं कि युद्ध ख़त्म कब हो जाएगा या जंग समाप्त कब होगी। तो ऐसे में बार-बार सरकार से पूछना कि टाइमलाइन क्या है, ये सही नहीं होगा। उनका तर्क ये था। जहाँ तक फैमिली मेम्बर्स का सवाल है, उनको ऑब्वियसली जो है भरोसा दिलाने की ज़्यादा ज़रूरत है, कि, क्योंकि जब भी बोला जाता था कि अगले दो दिन में ख़त्म हो जाएगा, लेकिन काम ख़त्म नहीं हुआ। इसके चलते यहाँ पे आप देख सकते हैं ऊपर सरकार ने एक बीएसएनएल लाइन को एस्टैब्लिश कर दिया है। ये बीएसएनएल लाइन, ये एक डायरेक्ट लाइन होगी जो अंदर ट्रैप्ड मजदूर हैं उनके साथ और जो उनके परिवार वालों के साथ। तो ये एक लाइन है, आप देख सकते हैं अभी एनडीआरएफ की जो टीम्स हैं, ताज़ा ताज़ा टीम्स जो हैं अलग-अलग जगहों से भी आ रही हैं, क्योंकि एक जगह से नहीं, देश के हर एक कोने से हेल्प जो है वो सरकार मंगा रही है। किसी भी तरह की हेल्प हो, चाहे टेक्नोलॉजी बेस्ड हो या फिर मशीनरी बेस्ड हो। तो ये सब यहाँ पर चल रहा है। और इसके बीच में जो सवाल उठाए जा रहे हैं वो ये हैं कि आखिर सेफ्टी मेजर्स क्यों नहीं अडॉप्ट किए सरकार ने, जब ये इतना बड़ा टनल जो साढ़े चार किलोमीटर लंबा है, ये टनल जो है ये प्रधानमंत्री का एक एम्बिशियस प्रोजेक्ट है जो चार धाम को जोड़ता है। ये साढ़े चार मीटर लंबा है, ये बाड़कोट से यमुनोत्री को जोड़ता है। हिंदुओं में धारणा होती है कि चार धाम की यात्रा की जाए तो स्वर्ग मिलता है, तो ये यमुनोत्री, गंगोत्री, बद्रीनाथ और केदारनाथ को जोड़ता है। जो श्रद्धालु दर्शन करने के लिए जाते हैं उनके लिए 27 किलोमीटर का जो रास्ता है वो कम हो जाएगा इस टनल के ज़रिए, यानी 45 मिनट के, 45 मिनट के आसपास।
तो अब जो टेक्निकल सवाल पूछे जा रहे हैं सेफ्टी मेजर्स को लेकर, एस्केप टनल को लेकर, जब भी इस तरह का टनल का निर्माण किया जाता है तो आप एक एक एस्केप टनल ज़रूर बनाते हैं ताकि जो अगर कुछ आ, आ, कुछ गड़बड़ी हो या कोई एक्सीडेंट हो तो जो वर्क फोर्स हो वो इस एस्केप टनल से बाहर आ सके। लेकिन इसमें ऐसा क्यों नहीं किया गया? हालांकि सरकार की तरफ से तर्क है कि जो एस्केप टनल है वो तब चालू किया जाता है जब वो ऑपरेशनल हो, लेकिन सवाल फिर यहाँ पर विशेषज्ञ पूछ रहे हैं कि क्या जो वर्कफोर्स अंदर काम कर रही थी उनकी ज़िंदगी क्या ज़रूरी या अहम नहीं थी कि उनके लिए कोई इस तरह का एक सेफ्टी मेजर जो है वो अडॉप्ट नहीं किया गया। दूसरी तरफ से एनवायरमेंटलिस्ट भी पूछ रहे हैं एनवायरमेंटल क्लियरेंसेस को लेकर, क्योंकि ये जो माउंटेन्स हैं, अगर हम हिमालय की बात करें तो यंग माउंटेन है, सबसे जो कहते हैं यंग माउंटेन्स इनको बोला जाता है। इनका जो नेचर है अलग-अलग जगह पे अलग-अलग है, मतलब कहीं पे किसी तरह का माउंटेन है और कहीं पर किसी तरह का माउंटेन है। यहाँ पर ये आप देख रहे हैं कि किस तरह से जो मशीनरी है वो भी अंदर जो है वो जा रही है, हैवी मशीनरी जो है वो अंदर जा रही है। जो सरकार है, सरकार के जो एनएचएआई के मेंबर थे मिस्टर चौहान, जब उनसे कल एनवायरमेंटल क्लियरेंसेस के बारे में पूछा गया तो उन्होंने कहा था कि हर एक प्रोजेक्ट की रिस्क असेसमेंट और जो सेफ्टी असेसमेंट है, एनवायरनमेंट असेसमेंट जो है वो की जाती है। इस इस वाले प्रोजेक्ट की भी जो है वो की गई। साथ में उन्होंने ये भी तर्क दिया था कि हिमालयन जियोलॉजी जो है वो बहुत यंग है और एक्ट और रिएक्ट डिफरेंटली करती है इन डिफरेंट प्लेसेस, तो उसको प्रिडिक्ट करना बहुत मुश्किल होता है। वो हर एक जो अग, जो अगर कोई गड़बड़ी हुई है उसे वो एग्जामिन ज़रूर करेंगे, लेकिन इस वक्त सरकार का जो फोकस है वो रेस्क्यू के ऊपर है और वो रेस्क्यू के काम के ऊपर जोर दे रही है। एक और बात जो अहम बात है जब ब्लास्टिंग को लेकर, क्योंकि जब जब इस तरह के टनल्स या सड़कों का निर्माण होता है तो अक्सर हमने देखा है कि जो कंपनियां हैं वो ब्लास्ट के ज़रिए जो है वो होल्स करते हैं या फिर अंदर जो है स्पेस क्रिएट करते हैं। तो जो इस तरह की मक होती है इसके डिस्पोजल को लेकर भी सवाल उठाए जाते हैं कि इसको डिस्पोज जो है वो ठीक तरह से क्यों नहीं किया गया। आप अगर कहीं पे भी इस तरह से मक फेंक देंगे तो हमने देखा है जब भी डिज़ास्टर हुआ है, चाहे हिमाचल में हुआ चाहे Uttarakhand में हुआ, जो पानी है वो अपना रास्ता बना ही लेता है। आप उधर देख सकते हैं वो पानी जो है, पवन अगर आप जूम कर सके, वो पानी उधर पानी जो है वो अपना रास्ता बना ही लेता है।
तो अगर इस तरह की मक या स्टिल्ट जो है वो पड़ी रहेगी तो वो निचले इलाकों में जाएगी, जिसके कारण जो है वो डिस्ट्रक्शन होगी। तो ये सभी सवाल जो हैं वो एनवायरमेंटलिस्ट जो हैं वो पूछ रहे हैं और जो सरकार है वो फिलहाल ये कह रही है कि जो उनका फोकस है वो Rescue Operation पर है। ये जो सभी सवाल हैं इनके ऊपर चर्चा जो है वो तब होगी जब रेस्क्यू कर लिया जाएगा। टाइमलाइन के ऊपर अभी कोई जो है वो बात नहीं कर रहा है। टाइमलाइन को लेकर वो कह रहे हैं कि वर्क फोर्स के ऊपर प्रेशर नहीं दिया जा सकता, लेकिन अपनी तरफ से पूरी कोशिश है सरकार की जल्द से जल्द ये लोग बाहर आएं और अपने लोगों से मिलें। तो यूट्यूब ब्रॉडकास्ट में फ़िलहाल मेरे साथ इतना ही। नमस्कार।